अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों आज 25 अप्रैल दिन गुरुवार हो चुका है। तो दोस्तों आज के अपडेट्स लेंगे सबसे पहले। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को पता चल चुका होगा कि सरकार नहीं गई डबल बेंच। तो दोस्तों अभी तक आपकी सरकार 25 अप्रैल तक फिलहाल डबल बेंच में आपका केस रजिस्टर्ड नहीं हुआ है, ठीक है। तो 25 अप्रैल तक दोस्तों क्या हुआ, अभी आपका केस डबल बेंच नहीं गया। मतलब दोस्तों अब क्या, देखिए आपके द्वारा सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों वो था अब क्या होगा या क्या हो सकता है। उसके बाद दोस्तों कल के डेट में जो सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग था क्वेश्चन कि सर सेफ जोन क्या होगा, फिर से एक बार एक्सप्लेन करिए। कि मतलब दोस्तों आप लोगों की काफी उम्मीदें कम हो चुकी हैं या खत्म हो चुकी हैं कि सरकार अब आपके सपोर्ट कर रही है, क्या सरकार आपके साथ है भी या नहीं दोस्तों। तो काफी बच्चों के मन में ये डाउट्स आया कल की डेट में कि सरकार क्या शिक्षा मित्रों के साथ है कि हमारे साथ है, कि अभी तक केस क्यों नहीं किया गया। देखिए दोस्तों इसका हमने आपको बिल्कुल क्लियर में आंसर दिया था कि अभी जो चल रहा है आप लोग का दोस्तों, इस समय चुनाव का समय है, तो जितने भी गवर्नमेंट स्टाफ होता है दोस्तों तो उनका सबका क्या होता है दोस्तों, सभी की जैसे ड्यूटी लग जाती है वोटिंग के दौरान, तो उसके कारण से भी दोस्तों आप लोग का केस थोड़ा सा लेट हो रहा है। तो आप लोग दोस्तों ये मत समझिए कि सरकार अब आपका साथ छोड़ चुकी है। जो बच्चे 60 और 65 के समर्थक है तो उन्हें थोड़ा सा धैर्य बनाए रखना चाहिए और वेट करना चाहिए दोस्तों कि सरकार आपके फेवर में है, अभी बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। अब बात आती है दोस्तों आपके द्वारा सबसे ज्यादा क्यों पूछा गया दोस्तों ये क्वेश्चन कि सेफ जोन क्या है। दोस्तों देखिए इसका कारण ये था कि काफी बच्चों ने अगर ये सोचा कि हाँ अगर सरकार नहीं जाती तो दोस्तों क्या हो सकता है, तो दोस्तों आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। तो दोस्तों इस पर एक हमने फिर से एक एनालाइज किया और आपको एक अलग से सेफ जोन हम बताने वाले हैं कि क्या हो सकता है दोस्तों, क्योंकि अब टाइम काफी निकल चुका है। आप लोग को पता था दोस्तों 29 मार्च को आप लोग का कोर्ट का ऑर्डर जारी किया गया था। आज 25 अप्रैल दोस्तों हो चुकी है, लगभग लगभग एक महीना दोस्तों आपका पूरा होने वाला है। तो इस बीच में दोस्तों अभी तक तो सरकार आपकी गई नहीं, लेकिन दोस्तों उम्मीद तो थी कि सरकार जा सकती है, लेकिन गई क्यों नहीं दोस्तों, ये भी काफी सवाल खड़े कर रहे हैं यहाँ पर। तो दोस्तों चलिए सेफ जोन का हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि अब आपकी नई सेफ जोन क्या होगी। और सरकार फिलहाल अभी तक तो नहीं गई है डबल बेंच, और आने वाले समय में दोस्तों जाएगी। आप लोग को धैर्य बनाए रखना चाहिए थोड़ा समय तक कि जब सरकार डबल बेंच जाए तो उसकी अपडेट दोस्तों हम सबसे पहले आपको देंगे। लेकिन देखिए दोस्तों कभी कभी आप लोग हर यूट्यूब चैनल की बातों में ना आया करिए। जैसा कि आपने पहले हमसे कहा कि सर कुछ चैनल ये दिखा रहे हैं कि अब आपकी कट ऑफ 0 होने वाली है, 0 होने वाली है। दोस्तों देखिए आप लोग के पास, आप लोग हर चैनल की वीडियो देखा करिए, अच्छी बात होती है, लेकिन जो उसमें सही चीज होती है उसी को एडॉप्ट करना चाहिए आपको। जो चीज पॉसिबल ना हो दोस्तों उस पर आपको विश्वास नहीं करना चाहिए।
क्योंकि दोस्तों इससे आपका ही नुकसान होता है। आप लोग काफी टेंशन में आते हैं और आप लोग ही हमें ये बताते हैं कि सर वहां पर ये दिखाया जा रहा है, यहाँ पर ये दिखाया जा रहा है, अब क्या हो सकता है। देखिए दोस्तों आप लोग काफी कंफ्यूज होते रहते हैं कि अब क्या होने वाला है दोस्तों। तो देखिए आप लोग थोड़ी सी सही जानकारी रखेंगे तो आप लोग को दोस्तों फायदा होने वाला है। आप लोग इधर उधर जाएंगे तो आपका ही नुकसान हो सकता है। देखिए जैसा पहला क्वेश्चन था कि दोस्तों कट ऑफ क्या शून्य होने वाली है, हमें नहीं पता दोस्तों आप लोग को कहाँ से पता चला, लेकिन दोस्तों कट ऑफ शून्य फिलहाल अभी नहीं होगी। तो जो बच्चे इसमें टेंशन में आ रहे हैं कि सर कट ऑफ तो 40-45 तक आ चुकी है, क्या अब ये जीरो भी हो जाएगी क्या, तो मतलब 42,500 सारे shikshamitra naukri पा जाएंगे इसके हिसाब से। तो दोस्तों फिलहाल अभी आपकी कट ऑफ शून्य नहीं हो रही, तो आपको इसमें किसी भी प्रकार की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना दोस्तों। उसके बाद चलिए आप लोग का सेफ जोन डिस्कस करते हैं, वो ज्यादा जरूरी है आज की वीडियो में, क्योंकि अभी तक सरकार तो आपकी गई है नहीं डबल बेंच। उसके बाद दोस्तों सरकार की मंशा क्या है, इस पर भी अब सवाल खड़े हो रहे हैं। तो पहले हम समझते हैं आप लोग का सेफ जोन क्या होने वाला है और आप लोग कितने नंबर तक या कितने गुणांक तक आसानी से naukri पा सकेंगे। तो दोस्तों सेफ जोन की सबसे पहली बात आप लोग को ये पता होना चाहिए कि आपके इंटर हाई स्कूल और ग्रेजुएशन btc या b.ed में कितने परसेंटेज हैं। मानते दोस्तों सभी का आप लोग को 10% नंबर लेना है, तो मानते दोस्तों आप लोग को 10वीं में कितने नंबर थे, 10वीं क्लास में आपके 70% से, तो उसका मतलब हुआ दोस्तों 7 अंक का गुणांक। 12वीं क्लास में आप लोग को दोस्तों थे मानते 80% नंबर, तो उसका हुआ दोस्तों 8 नंबर गुणांक। उसी तरह दोस्तों आपका बीएससी, बीए या जो भी आपने ग्रेजुएशन ले रखी है उसमें भी दोस्तों जितने भी परसेंटेज रहे होंगे, मानते 80% रहे, 80 तो दोस्तों पॉसिबल ही नहीं है, तो कम करते हैं 60% से दोस्तों वहां से आएंगे 6 नंबर। और उसके बाद दोस्तों बात आती है आपकी btc या b.ed, यहाँ पर भी दोस्तों आप लोग के अगर 70% थे नंबर तो आपका आएगा 7 अंक का गुणांक। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इन सभी नंबर को जोड़ लेना होगा। जोड़ के दिखा देते हैं आपको, 8 7 15 होता है दोस्तों और 7 6 13 होता है, 15 13 होता है दोस्तों 28 अंक, ठीक है। तो मान लेते हैं दोस्तों आप लोग के 28 अंक के गुणांक बन गए हैं, एकेडमिक है ये, तो आपने इतने अच्छे नंबर लाए, ये अच्छी बात है दोस्तों। उसके बाद होगा क्या, अगर आपने super tet में 100 अंक अर्जित किए हैं, 100 नंबर लाए, तो दोस्तों 100 का 60% कितना होता है, 100 गुणे 60 बटे 150, ये 0 से 1 0 यहाँ कटा, 15 कम 15 चौके 60, 10 गुणे 4 होता है 40, ठीक है दोस्तों। तो 40 अंक की 28 अंक की है, दोनों को क्या करेंगे जोड़ लेंगे, 28 और 40 को जोड़ते हैं दोस्तों कितना आएगा, 8 4 2 6। तो दोस्तों आपके बन जाते हैं यहाँ से 68 अंक। तो अब आपके मन में आ रहा होगा दोस्तों क्या 68 अंक पर naukri पाना पॉसिबल है या 68 गुणांक में। तो दोस्तों समझते हैं इसको। अब ये तो एक नॉर्मल बच्चे के 68 अंक के गुणांक थे। अगर मान लेते हैं अगर आप shikshamitra है तो 25 अंक का वेटेज और मिलेगा, जोड़ते हैं 8 5 13 होता है, 6 2 8 होता है, ठीक है। तो इसके हिसाब से दोस्तों उनके नंबर, एक चीज रुके दोस्तों थोड़ा सा गलती हुई, 8 5 13, 6 2 8 1 9 होता है, तो दोस्तों यहाँ होते हैं 93 अंक का गुणांक। तो दोस्तों ये शिक्षा मित्रों का गुणांक बनेगा जो होगा 93 अंक का। लेकिन दोस्तों एक बात सही है कि वो 100 नंबर super tet पे तो नहीं ला पाएंगे, लेकिन मानते हैं किसी शिक्षा मित्र के अगर 100 अंक का गुणांक था super tet में तो उनके होंगे 93 अंक का गुणांक। तो दोस्तों आप लोग समझ रहे होंगे कि 93 अंक गुणांक का मतलब दोस्तों हो गया जहां चाहेंगे वो ऑल यूपी में दोस्तों वहां से नौकरी पा सकते हैं, चाहे लखनऊ हो, लखनऊ में भी दोस्तों वो आराम से पहली रैंक के साथ नौकरी पाएंगे, प्रयागराज होगा दोस्तों वहां से भी नौकरी पाएंगे, या कोई और भी जिला होगा जो यूपी में आएगा दोस्तों तो वो आसानी से नौकरी पा सकते हैं शिक्षा मित्र होकर। लेकिन उसके लिए कम से कम उन्हें 100 अंक लाने पड़ेंगे, तभी वो आसानी से यूपी के किसी भी जिले में नौकरी पा सकते हैं। तो दोस्तों हमने बात की अगर आपके 68 अंक का गुणांक आता है, ठीक है, 68 अंक, तो आप लोग की क्या सेफ जोन होगा, आप लोग इसको समझते हैं। मानते पहले जनरल कैटेगरी आती है। देखिए जनरल में क्या होने वाला दोस्तों, जो शिक्षा मित्र होंगे अगर वो ओबीसी का कोई शिक्षा मित्र है या कोई शिक्षा मित्र दोस्तों एससी का आता है या कोई शिक्षा मित्र आपका एसटी कैटेगरी से, ठीक है, ये तीन कैटेगरी में से मानते कोई है, अगर इन तीनों कैटेगरी में से किसी जिले से ये नौकरी पाना चाहते हैं, मान लेते हैं लखनऊ से ही पाना चाहते हैं, ठीक है, तो अगर लखनऊ में सारी सीट्स फुल हो गई ओबीसी, एससी और एसटी की, और इनके अंक का गुणांक मान लेते हैं बैठ रहा है 85 अंक का गुणांक बन रहा है शिक्षा मित्रों का, और वहां पर ओबीसी की भी सारी सीट फुल हो गई है, एससी की भी, एसटी की भी, मान लेते दोस्तों वहां पर आपकी जनरल की सीट खाली रह रही है, तो दोस्तों ये क्या कर सकते हैं, जनरल की सीट के साथ स्वैप करेंगे, मतलब ले लेंगे। स्वैप का मतलब तो आदान प्रदान होता है, लेकिन ये सीधे सीधे उनकी सीट को छीन लेंगे, तो सीधे सीधे दोस्तों इनको फायदा होगा। तो या तो कोई जनरल के बच्चे दोस्तों ऐसे होने चाहिए जो इनके 85 से ऊपर गुणांक हो या 85 प्लस, अगर ये अपनी सीट बचाना चाहते हैं। नहीं तो दोस्तों जनरल की सीट को कोई नुकसान तो होगा नहीं, वो किसी अदर सिटी से अपना भर के अपनी नौकरी ले सकते हैं। मतलब आप अपनी खुद की सिटी में नौकरी पाना आपको मुश्किल हो जाएगा, जो कि आपके जनरल की सीट के बच्चे या जनरल के शिक्षा मित्र देंगे ही टक्कर आपको दोस्तों। जनरल के भी शिक्षा मित्र होंगे, वो ओबीसी के भी शिक्षा मित्र होंगे जो जनरल के बच्चों को फाइट करेंगे या एससी के या एसटी के। तो दोस्तों यहाँ से जनरल की जो कट ऑफ बनेगी वो थोड़ी सी ज्यादा होगी अदर कैटेगरी के हिसाब से। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये बात इंपॉर्टेंट होने वाली है कि आप किस कैटेगरी से आते हैं, क्योंकि कैटेगरी वाइज ही आप लोग का ये निर्धारण होगा कि आपकी कट ऑफ कम होगी या ज्यादा होगी। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग को काफी बातें अब क्लियर हो रही होंगी कि अब हमारी जनरल की जो फाइनल हमारे हिसाब से आएगी दोस्तों, वो अगर आपके 74 या 74 से अंक से ज्यादा आते हैं तो आप जनरल में अभी भी आप सेफ हैं 40 और 45 कट ऑफ के बाद भी। लेकिन दोस्तों हम समझ रहे हैं कि 74 अंक का गुणांक जनरल कैटेगरी में बनाना बिना शिक्षा मित्र हुए ये काफी मुश्किल बात है। लेकिन दोस्तों सच्चाई यही है कि आपके कम से कम 74 अंक का गुणांक होना चाहिए अगर आप अपने आप को बिल्कुल सेफ समझना चाहते हैं या सुरक्षित समझना चाहते हैं तो। अब बात आती है दोस्तों ओबीसी कैटेगरी में क्या होगा। देखिए ओबीसी के लिए हमने बताया था 65 प्लस हो सकता है दोस्तों, क्योंकि कोई भी शिक्षा मित्र होंगे, एससी कैटेगरी का शिक्षा मित्र होगा दोस्तों, तो वो ओबीसी कैटेगरी की सीट नहीं ले जा सकते, तो ओबीसी के लिए 65 अंक का गुणांक पर्याप्त होगा।
उसके बाद दोस्तों बात आती है आपकी एससी कैटेगरी और उसके बाद आती है एसटी कैटेगरी। तो दोस्तों एससी कैटेगरी के लिए कम से कम 60 से अधिक अंक का गुणांक और एसटी में 55 से अधिक। देखिए दोस्तों 55 अंक, आप लोग सोच रहे होंगे यार इतना कम गुणांक जाएगा क्या, तब तो अच्छी बात है। 55 अंक में दोस्तों सिर्फ कुछ लकी लोगों को naukri मिलेगा जो काफी लकी होंगे, या दोस्तों जिन्होंने 75 जिलों में से कोई एक सही जिला का चयन किया होगा। ठीक है, आप लोग को दोस्तों पता है 75 सिटी से आप लोग भर सकते हैं, तो आप लोग कोई एक सही सिटी भरेंगे तो ही एक 55 नंबर वाला व्यक्ति naukri पाएगा, नहीं तो दोस्तों 55 अंक गुणांक में naukri पाना क्या सोचना भी बहुत बड़ी बात है। ठीक है, तो किस्मत का पूरा साथ होना चाहिए दोस्तों। अगर आप एसटी कैटेगरी से भी आते हैं तो आपके साथ किस्मत या लक होना जरूरी है। एससी कैटेगरी में भी दोस्तों सेम कंडीशन लागू होता है कि अगर आपको 60 अंक के गुणांक के साथ naukri चाहिए तो आपकी किस्मत अच्छी होनी चाहिए, आपका लक फैक्टर अच्छा होना चाहिए दोस्तों। तो और भी अपडेट्स के साथ हम फिर मिलेंगे, और भी जितनी भी शिक्षक भर्ती से संबंधित कोई भी लेटेस्ट अपडेट्स आएगी दोस्तों हम फिर से ऑनलाइन आते हैं। फिलहाल के लिए आप लोग वेट करिए दोस्तों, और जैसे ही सरकार डबल बेंच जाती है दोस्तों हम आपको अपडेट देंगे। फिलहाल अभी तक सरकार आपकी डबल बेंच नहीं गई है। अब क्या मैं दोस्तों ये इसका आंसर आपको मिल चुका होगा कि अभी आपको कुछ नहीं करना है, चुनाव खत्म होने का इंतजार करना चाहिए, आचार संहिता लागू है तो आप लोग संयम बनाए रखें। सेफ जोन दोस्तों आज हमने समझ लिया है। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय और स्टे कनेक्टेड।